लोगों पर आसानी से भरोसा कर लेते हैं राजकुमार राव। जानवी कपूर के कहने पर पी गये थे बीट अदिन की आधी बोतल। जानवी कपूर और राजकुमार राव फिलहाल अपनी फिल्म मिस्टर एंड मिसिस माही की सक्सस एंजॉई कर रहे हैं। फिल्म रूही के बाद राजकुमार राव और जानवी की साथ में ये दूसरी फिल्म है। और्डियंस ने इस पर मिक्स रिव्यू दिये हैं। वही आक्टर्स भी फिल्म का प्रमोशन करने में कोई कसर नहीं छोड़ रहे हैं। हाली में दकपल शर्मा शो पर दोनों आक्टर्स दिखाई दिये। जहां उन्होंने फिल्म से जुड़े कई प्यारे प्यारे किस्से भी शेयर किये। जानवी कपूर ने राजकमार राव के बारे में बात करते हुए कहा कि वो लोगों का बहुत जल्दी विश्वास कर लेते हैं। फिल्म रूही के धौरान हुए, किस्से के बारे में बात करते हुए, जानवी कपूर ने बताया कि एक बार रूही की सेट पर उनके गले में खराश हो गई थी और मैंने उन्हें बताया कि बीटा रीन नाम की दबाबा आती हैं आप इसे ले लेना ये आपके गले की खराश को ठीक करते की जानवी ने कहा कि सिर्फ इस लिए कि मैंने कहा कि तुम्हें ये लेना ही होगा उन्होंने इसे लिया और पी गए जबकि बीटा डीन से गरारे किये जाते हैं पिया नहीं जाता जानवी ने कहा कि जब अगले दिन राजकमार राव से पूछा गया कि कैसा लग रहा है तो राजकमार राव बोले हाँ बिल्कुल ठीक हो गया हूँ इसके बाद जानवी ने पूछा कितनी बार गरारे किये थे इस पर राजकमार राव ने कहा कि उन्होंने गरारे नहीं किये बलकि आधी बोतल पी गए जानवी ने पूछा पी क्यों इसके अलावा जानवी ने बताये कि उन्होंने जान भूच कर सुर्कियां बटोरनी के लिए रोही के दोराने कॉंट्रोवर्शिल बयान दिया था। जानवी कपूर ने अपनी फिल्म को हाइलाइक में लाने के लिए कहा था कि वो फ्यूजर में राजकमार राव के साथ काम नहीं करना चाहती है। वैसे आपको बता दे मिस्टर और मिसस माही ने अब तक 2.14 करोड रुपे की कमाई कर ली है।